उत्तरकाशी के सिलक्यारा टनल पर जहां पर 40 के 40 लोग फंसे हुए हैं पिछले सात दिनों से, वहां तक पहुंचने की लगातार कोशिश रेस्क्यू टीम कर रही है और अभी तक उनको सफलता नहीं मिल पाई है। लेकिन अब एक नए विकल्प पर काम चल रहा है। वो विकल्प इतना आसान नहीं है, लेकिन उसे आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि आखिर अब क्या किया जाने वाला है। दरअसल जहां पर मैं खड़ा हूं ये वो पहाड़ी है, वो चट्टान है जिसके ठीक नीचे टनल है और उस टनल के भीतर 40 लोग हैं जो फंसे हुए हैं और इसी टनल के उन 40 लोगों को निकालने की कवायद ठीक मेरे नीचे इसी चट्टान के नीचे से जारी है। और आप तस्वीर देखिए तो आपको मेरे पीछे नज़र आएगा कि वहाँ पर तमाम जो Rescue Operation से जुड़े लोग हैं वो वहाँ पर बैठे हुए हैं, डेरा लगाए हुए हैं और तमाम जो मीडिया कर्मी हैं उनके लिए भी वहाँ पर वो जगह रखी गई है जो टनल से थोड़ी दूरी पर है। तो वहाँ से आप अंदाज़ा लगाइए कि वो टनल का शुरुआती पॉइंट है और उस पॉइंट से मैं बहुत ऊपर इस वक्त आ चुका हूँ। करीबन 100 से 150 मीटर की ये हाइट है जहाँ पर इस वक्त हम लोग पहुँचे हैं। इस जगह पर थोड़ी देर पहले सर्वे टीम पहुंची। सर्वे टीम ने ये जानने की कोशिश की कि जहां से वो अभी तक मशीन के ज़रिए ड्रिल करने की कोशिश कर रहे हैं करीबन 60 से 70 मीटर, वहाँ पर जो मुश्किलें आ रही हैं, चट्टान खिसक के नीचे आ रही है, मलबा आ जा रहा है और मशीन काम नहीं कर पा रही। तो ऐसे में ये तलाशा जा रहा है कि टनल के ऊपर का जो हिस्सा है क्या वहाँ से भी ऐसी कोई जगह हो सकती है कि वहाँ पर ड्रिल करके उन तक पहुँचा जा सके। तो एक ये जगह जो आपको इस वक्त नज़र आ रही है जहाँ पर मैं खड़ा हूँ, ये वही जगह है जहाँ पर ये लोग मार्किंग करके गए हैं। ये लाल निशान जो पेड़ों पर आपको दिख रहा है ये वही दर्शाता है कि यहाँ पर जो साइंटिस्ट आए थे, एक्सपर्ट आए थे, उन्होंने यहाँ पर मार्किंग की है। एक मार्किंग ये है, एक मार्किंग ये पत्थर पर आप देखेंगे यहाँ पर एक गोल निशान बनाया गया है, लाल लाल निशान है। और तीसरी मार्किंग देखिए ठीक यहाँ पर आपको नज़र आएगी इस पेड़ के सामने ये जगह, ये देखिए यहाँ पर गोले का निशान बनाया गया। ये इसलिए बनाया गया है क्योंकि अगर ड्रिल करना होगा तो इसी जगह पर करना होगा और इस जगह पर इसलिए भी करना होगा क्योंकि यहाँ से यहाँ से वो दूरी जो मजदूर जहाँ पर फंसे हुए हैं चालीस के चालीस लोग, वो सबसे करीब हो सकती है जो सीधी टनल से हम ड्रिल करने की कोशिश कर रहे हैं उसके अलावा। यानी कि अगर यहाँ से अगर मैं नीचे जाऊँ टनल तक जहाँ पर वो लोग हैं तो माना ही जा रहा है कि 100 से 120 मीटर तक की हमें ड्रिल करनी होगी, बिल्कुल सीधी ड्रिल होगी और यही एक रास्ता है कि उन तक पहुंचा जा सकता है और सीधा तरीका भी यही कहता है क्योंकि वहां से चीज़ें अब कामयाब होती हुई नज़र नहीं आ रही। तो ये वो जगह है और वहाँ से अगर मैं गिनूँ जहाँ से ये टनल शुरू होती है तो जहाँ पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ ये करीबन 200 से 250 मीटर के बीच की दूरी होगी, यानी कि ठीक वही जगह जहाँ पर 40 लोग पिछले सात दिनों से फंसे हुए हैं। तो यही वजह है कि अब ये एक नया विकल्प है जिसको तलाशा गया है और यहाँ पर काम कैसे होगा ये अब देखना होगा। क्या यहाँ से वो 40 की 40 ज़िंदगियाँ निकल पाएंगी या नहीं, ये भी अपने आप में बड़ा सवाल बना हुआ है। कैमरामैन जितेंद्र सिंह के साथ दीपक सिंह रावत, ABP NEWS, उत्तरकाशी।